आपने कहा कि बागेश्वर सरकार का जो दरबार, वो असल में राम कथा नाम से शुरू हुआ था और शायद हमारे नागपुर के सांसद नितिन जी Gadkari और उप मुख्यमंत्री Fadnavis जी राम कथा सुनने के लिए वहाँ गए होंगे, यह मानते होंगे। और बाद में जो दिव्य दरबार उनका भरता था, वहाँ पे जो ठगी का काम चलता था, उसका पता ये दोनों महानुभावों को नहीं था। लेकिन बाद में कुछ दिन बाद लोगों ने, andhashraddha nirmulan समिति के कार्यकर्ताओं ने आपको इसकी जानकारी दी और पेपर्स में ऐसी न्यूज़ आई कि वो जो बागेश्वर महाराज जो है वो अपने दिव्य दरबार में चमत्कार के नाम पे लोगों को ठगाते हैं। ऐसा होने के बाद ये जो दो मंत्री है, जो हमारे केंद्र सरकार और राज्य सरकार के प्रतिनिधि है, इन्होंने ऐसा खुलासा नहीं किया, तो ये बात भी मुझे उचित नहीं लगती। इसका, इसके बारे में आपको क्या कहना है?
जैसा कि हमारे मित्र Dr. Pramod Munghate जी ने अभी अभी कहा है कि दोनों मंत्रियों ने वहाँ इनॉग्रेशन में, उद्घाटन समारोह में, में भाग तो लिया है, आशीर्वाद लिया है, हमने वीडियो देखे हैं, और ये सब कुछ बवाल होने के बावजूद भी उनका एक भी स्टेटमेंट प्रिंट मीडिया में या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में अभी तक हमने देखा नहीं है, आया नहीं है, ये आप भी जानते हैं। हमें तो ऐसा लगता है कि रेशिम बाग में जो भी कार्यक्रम होते हैं वो उनकी उच्च संस्था जो है, मातृ संस्था जो है, उनके आशीर्वाद से होती है। और वो आशीर्वाद हमारे बाबा को जो मिला था उसके भरोसे वो चला रहा था। इंडियन साइंस कांग्रेस के आड़ में इनका ये सब, अ, कार्यक्रम चल रहा था। लोग इधर बिजी थे, कुछ लोग उधर बिजी थे। मुझे तो ऐसा लगता है कि ये दो मंत्री है, जो जवाबदार मंत्री है, उनकी मूक सम्मति इसको थी, उसके बावजूद भी उन्होंने उनका कोई भी क्लैरिफिकेशन, स्पष्टीकरण नहीं दिया है। कम से कम ये तो स्टेटमेंट उनसे आना था कि हम andhashraddha के खिलाफ है बाबा के। इस पर आपका क्या कहना है?
Dr. Pramod Munghate जी और बबन जी नाखले जी, इन दोनों ने बहुत ही महत्व के सवाल खड़े किए हैं।
ये बात तो सही है, इतना बवाल मचने के बाद भी धीरेन्द्र कृष्ण महाराज अपना कार्यक्रम अधूरा छोड़कर भाग खड़े हुए नागपुर से, इसके बावजूद भी इन दोनों का कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आया। जैसा मैं कह रहा हूं, ना ही उन्होंने ऐसा कहा कि भाई हम रामकथा के लिए गए थे, ना उन्होंने ये कहा कि ये ठगी का हम समर्थन नहीं करते हैं। ये बात तो सही है, लेकिन पॉलिटिकल लोगों के कुछ कंपल्शंस होते हैं, ये मैं जानता हूं। मैंने इन्हीं लोगों की मदद से महाराष्ट्र में jadutona विरोधी कानून सम्मत करवाया है, उसके लिए बहुत मेहनत ली है। कांग्रेस गवर्नमेंट 2005 में विधानसभा में ये कानून सम्मत हुआ था, इसके बावजूद आगे उसे सम्मत करने के लिए तैयार नहीं थे। उनका नाम नहीं लूंगा, लेकिन कांग्रेस के एक, खास कर कर राष्ट्रवादी के एक बहुत बड़े नेता ने, जो कैबिनेट मंत्री रहे, पूर्व उप मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने मुझसे कहा था कि भाई आप बार-बार हमसे मिलने क्यों आते हो, ये कानून के लिए आते हो, दूसरे का कोई काम के लिए तो आते नहीं हो, लेकिन हमसे बार-बार मिलने को क्यों आते हो? क्योंकि हम चुन के आते हैं, हम सरकार बनाते हैं, इस पद पर है। महाराष्ट्र में कानून बनाने का अधिकार विधिमंडल को होता है और उसमें ये सब चीजें हम कर सकते हैं, इसलिए आप हमको मिलके आते हो, मिलने को आते हो। अगर हम चुन के ही नहीं आए तो हम सरकार कैसे बनाएंगे? हमारी प्राथमिकता चुन के आना होती है। इसलिए जब तक हम लोगों को ये नहीं लगेगा कि आपका jadutona विरोधी कानून सैंक्शन करने के कारण हमारे चुनाव पर कोई विपरीत परिणाम नहीं होगा, तब तक हम ये कानून पारित नहीं कर पाएंगे। तब मैंने उन्हें एक ही आश्वासन दिया था कि इसका मतलब ऐसा है कि ये कानून अगर पारित करना है तो सभी पार्टियों का समर्थन इसको मिलना चाहिए, तो फिर ये सवाल ही नहीं आएगा, पॉलिटिक्स का ये विषय नहीं बनेगा। यानी जैसे कांग्रेस और राष्ट्रवादी ने यह कानून पारित किया, इसलिए शिवसेना और बीजेपी उसके खिलाफ कुछ बोल रही है और अपने मतदाताओं को प्रभावित कर रही है, ऐसा नहीं होगा। वो बोले बिल्कुल आपने सही बात कही। और मैंने आखिरी में वही बात साध्य की, शिवसेना जी के, शिवसेना के प्रमुख कार्याध्यक्ष उद्धव जी ठाकरे, इनका 100% समर्थन प्राप्त किया। पहले 2005 में नितिन जी Gadkari बीजेपी के अध्यक्ष थे महाराष्ट्र के, उनके द्वारा यह समर्थन प्राप्त किया था, इसीलिए विधानसभा में यह बिल सम्मत हुआ था। 2013 में देवेंद्र Fadnavis बीजेपी के अध्यक्ष थे महाराष्ट्र के, और उनका 100% समर्थन प्राप्त हुआ। शिवसेना का 100% समर्थन प्राप्त हुआ। आरपीआई के तीनों गट, रामदास जी आठवले है, प्रकाश जी आंबेडकर जी है, जोगेंद्र कवाड़े जी है, उनका समर्थन प्राप्त हुआ। इवन राज ठाकरे जी मन से उनका समर्थन प्राप्त हुआ और कांग्रेस और राष्ट्रवादी ने ये बिल लाया ही था, तो इसलिए सर्वसम्मति से ये बिल पारित हुआ। तो मैंने पहले ही कहा कि उनके जो कंपल्शंस होते हैं चुनाव जीतने के, लोगों के मन में क्या प्रतिमा निर्माण होगी, इस बारे में उनके मन में जो डर होता है, भय होता है, उसको मैं बहुत अच्छे ढंग से पहचानता हूं। जैसे कि उनके ध्यान में आया होगा कि धीरेन्द्र स्वामी कृष्ण महाराज शायद लोगों को ठगते हैं, लेकिन वो बोल नहीं पाएंगे, क्योंकि धीरेन्द्र महाराज के इतने बड़े पैमानों पर भक्त है, हजारों की तादाद में भक्त है, और वो सब के सब शायद हमारे खिलाफ चले जाएंगे, ये डर उनके मन में हो सकता है। हम लोग जो है, आप हैं, हम हैं, बोल्डली सब चीजें बोलते हैं, क्योंकि हमें किसी मतदाता के सामने हाथ फैलाने के लिए जाने की जरूरत नहीं होती है, हम पर कोई पॉलिटिकल कंपल्शन नहीं होते हैं, और समाज का भला होना चाहिए, इसलिए भूमिका लेने के लिए हम सब तैयार होते हैं, इसलिए हम लोग बोल्डली बोल सकते हैं। लेकिन फिर पॉलिटिक्स में हम कभी जीत नहीं सकते, ये भी हमने ध्यान में रखना चाहिए।